So hello friends welcome back to another new video तो CET Cell के तरफ से एक बहुती बड़ा अपडेट आया है MST-CET examination dates से related अभी आपके जो examination dates है वो फिर से जो है वो extend हो चुकी है and extend हुई है due to elections and अब जो new dates है वो भी release हो चुकी है CET Cell के official website पे तो क्या है guys new dates and कब आपके MST-CET के examination होंगी चलिए देखते है तो आपको आना है guys CET Cell के official website पे and यहाँ पे आके guys आप देख सकते हो important notice revised date for CET 24-25 and इस PDF में guys सारी जो new dates है वो दी हुई है जैसे आप guys यहाँ पे देख सकते हो यह है हमारा MST-CET का course and सबसे पहले हमारी PCB के examination होने वाले थी जो की conduct की जाने वाले थी 16th of April से बट अब guys जो dates है वो exchange कर दी गई है due to election dates अभी guys जो आपके examination है वो start होने वाली है 22 April से 22 April को exam रहेगी 23 April को exam रहेगी 24 को रहेगी फिर बीच में 4 दिन का gap है फिर 28 April को examination है वो रहेगी फिर 29 April and फिर 30 April मतलब 22 April से लेके तो 30 April के बीच में आपके PCB के examinations है वो अब जो है वो conduct किये जाएंगे वही अगर PCM group की बात की जाए तो यहाँ पर 2nd May पे examination जो है वो start होगी तो direct May मन्त में PCM group के examination है वो conduct की जाने वाली है फिर 3rd, 4th, 5th में आपके PCM group के जो examinations है वो होने वाले है ठीक है तो जो dates है वो अच्छी खासी जो है वो exchange हुई है अभी अगर हम PCM group की बात करें तो यहाँ पे अच्छा खासा और extra जो time है वो students को मिलने वाला है preparation के लिए अब आपके मन में यह question होगा कि हमें कैसे पता चलेगा कि कौन से date को हमारा examination रहेगा तो यह आपको पता चल जाएगा आपके admit card पे admit card जिसे हम haul ticket भी बोलते है तो अगर आपने registration form फिल किया होगा तो कुछ दिनों में हमारा haul ticket है वो release हो जाएगा जिसमें हमें पता चलेगा कि किस date को हमारी examination है और कौन से center में जाके हमें examination देनी पड़ेगी तो उस PDF में आपका center प्लस आपके examination की जो date है वो आपको पता चल जाएगा आपको उस date को जाके अपना examination है वो देना पड़ेगा ठीक है सब इस्टोरेंट्स को एक specific date ही मिलती है तो ऐसा नहीं है कि अगर आपको 22 की date मिली तो आपका मन हुआ कि अभी नहीं देना है बाद में देना है आप 29 को दे पाऊगे तो ऐसा नहीं होता है जो date आपके hall ticket में रहेगी उस date पे जाके आपको examination जो है वो देना पड़ेगा ठीक है तो ऐसा सेम टाइप के question वैसे toughness और सारी चीज़े और पूरा इंटरफेस है वो भी ऐसा है जैसे CET के official paper में रहता है वैसा साथी में पेपर देने के बाद आपको actual scorecard है कितना rank है वो भी आपको देखने को मिलेगा तो जितने भी students ये paper देंगे उन सभी का rank भी वापर आप तो free में guys आप इसका जो है वो access कर सकते हो इसका access आप मेरे website से भी कर सकते हो साथी में आपको मेरा app भी मिल जाएगा play store पे link description में तो अगर आपको mobile से देना है तो mobile से आप ये free mock test जो है वो दे सकते हो अगर आपको laptop desktop से देना है तो मेरी website पर जाके वापर free materials देख लेना वासे भी guys आप इस mock test का जो है वो use करके अपना जो practice और जितना भी अभी आपका preparation हुआ है वो test कर सकते है और देख सकते हो कि कितने marks आपको आपको आ रहे है और अभी guys आप जितने भी student ये test देंगे तो सभी का एक लिए जो leaderboard है वो भी आप आप आएगा तो आपको भी पता चल जाएगा कि अभी जितने भी student ये test दे रहे है तो उनसे आप कितना आगे हो और आप कितना जो है वो पीछे हो तो free mock test है link description मिल जाएगी वहां से आप लेके इसका use कर सकते हो और देख सकते हो कि कितने marks आपको अभी जो है वो मिल रहे हैं कितना और आपको पढ़ना चाहिए ठीक है और बाकी ये dates रहेगी इसके अलवा आपका जो admit card है वो भी अप थोड़ा जो है वो delay होगा तो वो कब तक release होगा तो मैं आपको टाइम पर अपडेट कर दूँगा और इसके अलवा हमारा जो telegram group है वो भी join कर लेना वहाप पर मैंने free में काफी सारे जो formula books और वो सारे PDF जो है वो डाले जिनका use करके आप अपना जो preparation है वो और भी अच्छे तरीके से जो है वो कर पाओगी ठीक है तो फिलाल इस वीडियो में इतना ही hopes आपके video information लगाओगा और ऐसे वीडियो उसके लिए इस चैनल को subscribe से कर लेना ताकि आपको टाइम पर सारे जो updates है वो मिलते रहे